गाइज आज की जो वीडियो है जो अभी है मतलब वो चैप्टर फोर के ऊपर है, CSAS Portal के, ठीक है। देखो मैंने हर चैप्टर पे पर्टिकुलर वीडियो बनाने चाहा है क्योंकि एक वीडियो जो है वो कम से कम चार घंटे में खिंचती, ज़्यादा लंबी होती और आपको समझने में भी दिक्कत आती, ठीक है। तो आप शॉर्ट शॉर्ट करके देख सकते हो, चैप्टर वन देख सकते हो, चैप्टर को या स्किप भी कर सकते हो कोई चैप्टर, लेकिन इंपॉर्टेंट आप लोगों के लिए, ठीक है। और बाकी यहाँ मैं देखो चैप्टर फोर की बात करूँगा, यहाँ पे प्रेफरेंस फिलिंग है, यहाँ पे जो लिखा हुआ है जब आपका रिजल्ट आ जाएगा, जो इतनी बात लिखे है यहाँ से यहाँ तक, इसमें लिखा है जब आपका सी यू टी का रिजल्ट आएगा दो हज़ार बाईस तो आपको प्रोग्राम और कॉलेज चूज़ करना पड़ेगा, ठीक है। फॉर एग्जांपल सी यू टी का रिजल्ट आता है पंद्रह सितंबर को, क्योंकि अभी एक्सपेक्टेशन जो है पंद्रह सितंबर मानी जा रही है, हो सकता है आगे पीछे हो। तो पंद्रह सितंबर तक जब आपका रिजल्ट आएगा तो फिर उसके बाद आपको स्कोर फिल करके आपको प्रोग्राम मतलब यहाँ पे कोर्स, मैं for example B honours political science करना चाह रहा हूँ तो मैं बी ऑनर्स पॉलिटिकल साइंस के लिए एलिजिबल यानी वहाँ लिखूँगा और कॉलेज का नाम कौन-कौन से कॉलेज में मैं लेना चाह रहा हूँ, एल एस आर, देशबंधु या जो भी है, L S R is a girls college, ठीक है, और not a coed college, तो एल एस आर जो है गर्ल्स कॉलेज है, ये भी ध्यान रखना। तो अपना एक बार देख लेना कौन-कौन से वुमेन कॉलेज है और कौन-कौन से कॉलेज वुमेन नहीं है, तो इस चीज़ का ध्यान रखना। इसमें कोई क्वेरी हो रही है इंस्टाग्राम पे मुझसे पूछ सकते हो। तो यहाँ पे प्रोग्राम और आपको कॉलेज यानी कोर्स और कॉलेज चूज़ करना पड़ेगा कॉम्बिनेशन के बाद, ताकि डी यू को पता लगे कितने बच्चे ऐसे हैं जिन्होंने अपनी प्रेफरेंस के हिसाब से कॉलेज और कोर्स लिया है, ठीक है। और यहाँ लिखा for filling the preference of program college combination in which candidate is filling the admission he is most following the preference filling phase, ठीक है। यहाँ पे देखो प्रोग्राम सेक्शन देखो, with U O D University of Delhi offering seventy nine U G program, ठीक है, सेवेंटी नाइन you ji programme है, ठीक है। तो सेवेंटी नाइन कोर्सेज हैं इन डिफरेंट कॉलेज, हर कॉलेज का अलग अलग है। और कैंडिडेट में choose as many program as he wishes, ठीक है, और कोई सा भी चूज़ कर सकता है, बस ये है कि उसकी एलिजिबिलिटी होनी चाहिए उसके लिए। For this the candidate must log in the dashboard and go to the program section. अभी मैं बता दूँ कैसे करना है, और मतलब नेक्स्ट वीडियो में। The candidate must selected all U G program in which she is working take admission if allocated. यहाँ पे जिसमें एडमिशन लेना चाह रहे हैं वो आपको चूज़ करना पड़ेगा, ठीक है। अब यहाँ जो यहाँ से यहाँ तक इम्पोर्टेंट चीज़ लिखी है वो एक चीज़ है, the candidate must take utmost care while selecting the program. It is the interest of the candidate to choose as many program and many wishes to join provide she is fulfill program specific eligibility of the। देखो यहाँ पे आप कोई सा भी कोर्स चूज़ कर सकते हो, बस रिक्वायरमेंट ये है आपकी एलिजिबिलिटी उस कोर्स में पूरी फुलफिल होनी चाहिए, ठीक है। और only the program selected by the candidate during preference filling phase will be consider for allocation and upgradation if any, ठीक है। और यह एडवाइस में देखो अगर हम यहाँ से यहाँ तक पढ़े तो यहाँ लिखा है candidate must select as many program, बहुत सारे प्रोग्राम चूज़ कर सकते हो, ठीक है।
आप हिंदी भी ऑनर्स चूज़ कर सकते हो, पॉलिटिकल, जैसे काफ़ी बच्चों ने पॉलिटिकल ऑनर्स चूज़ करा है तो वो पॉलिटिकल ऑनर्स अगर आप देखो तो उसकी हिंदी ऑनर्स में भी मैच करती है, ठीक है। काफ़ी कोर्सेज ऐसे हैं जो दूसरे कोर्स में भी वही सेम पैटर्न है, वही सेम एलिजिबिलिटी है, तो अब यहाँ पे आप लोग सिलेक्ट कर सकते हो, ठीक है। और as he is when not be able to add या डिलीट एनी प्रोग्राम एंड, यहाँ पे मतलब वही है कि आप लोगों को प्रोग्राम चूज़ कर सकते हो, यानी कोर्स चूज़ कर सकते हो, ठीक है। 4.2 में लिखा है देखो, confirmation of program specific cut merit score, the candidate must confirm the cut score cut off मतलब C U T score for all program selected him her if eligible. देखो सी यू टी का स्कोर आएगा, मेरिट आएगी, मेरिट के बाद वहाँ पे ऐसा अंक हो जाएगा कि 800 में से 700 वाले बच्चे का इस कॉलेज में एडमिशन होगा, तो आप अप्लाई कर सकते हो, बस इतना ही है, ठीक है। और यहाँ पे, यहाँ पे 4.3 में लिखा है देखो, selecting program plus college preferences. देखो अगेंस्ट, ये एक चीज़ मैं यहाँ पे बता दूँ, कॉलेज और प्रोग्राम प्रेफरेंस यहाँ पे दूसरा रीज़न ये है ये चूज़ करने का, Delhi University ये देखना चाहता है कितने बच्चे या कितने स्टूडेंट ऐसे हैं जिन्हें अपना मनपसंद कोर्स और कॉलेज मिला। जैसे मैं अपनी ही बात करूँ तो मुझे देशबंधु कॉलेज नहीं चाहिए था, मेरे को नॉर्थ कैंपस में जाना था, because क्योंकि मेरा नॉर्थ कैंपस पास पड़ता है, ठीक है। हालांकि वो रीज़न मेरे को नॉर्थ कैंपस नहीं मिला, तो ये भी कहीं ना कहीं Delhi University के वाइस चांसलर ने कहा था कि हमें ये चीज़ देखनी है कितने लोग अपने स्पेसिफिक कोर्स में या जिनका इंटरेस्ट है किस कोर्स में, काफ़ी बच्चे होते हैं कोर्स दूसरा ले लेंगे तो कॉलेज अपना घर के पास कर लेते हैं, तो बहुत सी चीज़ें होती है, ठीक है। Against the program for which the candidate must confirm the program specific C U T score, he is must select the program college combination. The candidate can choose multiple program multiple college combination. तो आप बहुत से कॉलेज और बहुत से प्रोग्राम चूज़ कर सकते हो क्योंकि कॉलेज भी बहुत सारे हैं डी के अंदर। और the candidate must take utmost care while selecting the program and college as the order of selection of the program college combination will also determine the order, ठीक है। यहाँ पे और कुछ नहीं है, चैप्टर 5 अभी मैं बता दूंगा क्या है, ठीक है। It is the best interest of the candidate to fill the maximum number of preference, ठीक है, ज़्यादा से ज़्यादा आप चूज़ करो, इसमें यही है। और पाँचवें में लिखा है selecting B A program combination, there are देखो 206 बी ए प्रोग्राम कोर्सेज हैं, ठीक है। और combination of a various college university of Delhi, candidate must carefully select the combination and rank the order of preference B A program combinations, ठीक है। तो कॉम्बिनेशन बी ए प्रोग्राम के 206 हैं, बहुत सारे कोर्सेज हैं, ठीक है, ये भी याद रखो। बी ए प्रोग्राम के अंदर हिंदी प्लस मैथ है, हिंदी प्लस उर्दू है, हिंदी प्लस हिस्ट्री है, हिस्ट्री प्लस उर्दू है, हिस्ट्री प्लस पॉल साइंस है, तो बहुत सारे कॉम्बिनेशन है, ठीक है। अब यहाँ पे लिखा confirming the preference, the candidate must confirm the order of preference for program plus college combination by clicking and submit on the last day of preference filling phase, ठीक है। तो आप चेकआउट भी कर सकते हो आपने क्या क्या चूज़ करा है। The candidate can recorder the preference of the selected combination if she wishes to before the deadline of the preference phases, ठीक है। एडवाइस में हम यहाँ पढ़ लेते हैं।
Candidate must not wait for the last date for preference filling. अब फॉर एग्जांपल लास्ट डेट तीन अक्टूबर है सी एस ए एस पोर्टल के अंदर, तो आप ऐसा नहीं है लास्ट डेट में ही अप्लाई करो, ठीक है। ये लास्ट डेट, ये लास्ट डेट के अंदर ही ये क्या नाम है स्कोर फिल करो या फिर क्या नाम है प्रेफरेंस फिल करो, जल्दी से फिल करना है ना, जितनी हो सके। जितनी जल्दी होने का मतलब ये नहीं कि आज का आज फिल कर दो, थोड़ा टाइम लेना सारे चैप्टर्स पढ़ने के बाद, ठीक है। Before submitting the candidate must ensure that the order of preference as या she his पर चॉइस, ठीक है। Editing the program college combination preference list after the deadline preference filling phase will not be allowed. देखो सोच समझ के अप्लाई करना, एडिटिंग विंडो दोबारा से ऊपर नहीं होगी। The candidate can not change the order his या हर प्रेफरेंस और एड या deleted any more program and और more colleges after the deadline. देखो आप बहुत सारे कॉलेज डेडलाइन से पहले चूज़ कर सकते हो या कोर्स चूज़ कर सकते हो। डेडलाइन हो गई तीन अक्टूबर के बाद पोर्टल बंद हो जाएगा। इसके बाद एडिट विंडो में आप ओपन मतलब या दोबारा से कॉलेज और कोर्स नहीं चूज़ सकते, चूज़ कर सकते हैं। तो इस वजह से ध्यान से चूज़ करना है, ठीक है। और if a candidate does not submit his her preference the last saved preference order will be locked automatically. अब यहाँ पे फॉर एग्जांपल आप सी एस पोर्टल के अंदर क्या करते हो अपना, फॉर एग्जांपल मैंने कर दिया Deshbandhu college, L S R, Kalindi, Daulat Ram, Dayal Singh, पाँच छः कॉलेज मैंने फिल कर दिया। अब मुझे और भी फिल करने थे लेकिन मैंने पाँच ही अभी फिल करके मैं अभी सोच रहा हूँ। अब भाई डेडलाइन है तीन अक्टूबर और तीन अक्टूबर को आप सोच रहे हो और वो पोर्टल जब बंद हो जाएगा तो ऑटोमेटिकली वो जो आपने पांच प्रेफरेंस कॉलेज के दे रखी है वो ऑटोमेटिकली अपने आप सेव हो जाएगा, ठीक है। और this locked preference will be become the basis of allocating seat for all rounds, ठीक है। तो ये चीज़ याद रखना, कॉलेज आप यहाँ पे चूज़ करोगे जब भी आप लोगों को फ़ायदा मिलेगा। इस वजह से जितने ज़्यादा से ज़्यादा कॉलेज हो सकते हैं, अरे डी यू के अठहत्तर कॉलेज हैं, सब में मत करना, जिन जिन कॉलेज में ऐसा नहीं है आप मतलब कालिंदी कॉलेज में वो कोर्स है ही नहीं और आपने फिल कर दिया, तो ध्यान से फिल करना, लेकिन मैक्सिमम नंबर ऑफ कॉलेज आपका ही बेनिफिट होगा इस चीज़ से, ठीक है। तो कॉलेज तो ज़रूर चूज़ करना और प्रोग्राम भी, ठीक है। Do not do not be in haste while selecting the program और ordering the preference be pertinent the. देखो आप एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया एक बार पढ़ लेना, ठीक है, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मैंने दे रखा है वीडियो, ठीक है। वीडियो अच्छी लगी हो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करो। कोई क्वेरी है आप मुझसे इंस्टाग्राम पे पूछ सकते हो, ठीक है। इंस्टाग्राम पे अगर कुछ पूछना है तो आप लोग पूरी क्वेरी लिख लिख देना एक ही साथ, ठीक है।